हेलो दोस्तों, welcome to PWOnlyIAS। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, जो 2023 का यूपीएससी का प्रीलिम्स था, थोड़ा हमें टफर साइड पे देखने को मिला। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि सर सी सेट का भी हम कुछ वीकली कुछ थोड़ा प्रैक्टिस किया करें ताकि हम सी सेट के अंदर भी अच्छा हो पाएँ। तो बिल्कुल आपकी डिमांड को ही समझते हुए हमारी टीम की तरफ से CSAT weekly हम डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। आज के सेशन के अंदर हमने 4 से 5 क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, 2023 के ही हैं या ये जो क्वेश्चन होंगे। अब यहाँ पर ना देखो, कोशिश पता ये रहेगी कि आप ना मेरे साथ पेन और पेपर लेकर बैठो। अदरवाइज अक्सर क्या होता है, स्टूडेंट्स अक्सर वीडियोस देखते हैं, देखने में समझ भी आ जाता है कि अच्छा ऐसे किया वैसे किया, पर मैं ये चाहूँगा कि जब ये पर्टिकुलर वीडियो देखें आपके हाथ में पेन और पेपर होना चाहिए, साथ ही साथ आप क्वेश्चन सॉल्व करो ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छे से होती रहे। थ्रू आउट द सीरीज आपका यही फोकस होगा। तो इस हफ्ते के कुछ क्वेश्चन चलिए डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। अब जैसे ना 2023 के एग्जाम में कुछ ऐसे क्वेश्चन देखने को मिले कि इस क्वेश्चन को हम पहली स्टेटमेंट से कर सकते हैं, दूसरी से कर सकते हैं, दोनों को कंबाइन करना है, तो इस तरह के कुछ क्वेश्चन आज के लेक्चर में देखेंगे। ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। बट बिफोर that कुछ आप में से एस्पिरेंट्स ऐसे भी होंगे जिनको एक तरह की सपोर्ट सिस्टम की रिक्वायरमेंट होगी। सर कैसा सपोर्ट सिस्टम? मान लीजिए आप चाहते हो कि जो मेरे आंसर्स मैं लिखूं, ठीक है, उन आंसर्स की मेरी इवेल्युएशन होती रहे, मुझे पता लगता रहे कि मैं गलती कहाँ कर रहा हूँ एंड उसको मैं कैसे ठीक करूँ। अब ऐसे स्टूडेंट्स के लिए हमारी टीम ने क्या डिजाइन किया है, 60 डेज मेन स्प्रिंट 2023। यहाँ पर क्या होगा ना, आपका जितना भी ओवरऑल मेंस का सिलेबस है उसका पूरा कंप्लीट कवरेज होगा through daily test and discussion. तो जो भी आपके टेस्ट लिए जाएंगे वो इस हिसाब से ही है। ये जो मैं आपको शेड्यूल दिखा रहा था ना, ये उसी तरह से अलाइंड है कि जैसे मान लो आपने आज 10 जून है let's say, ठीक है, तो 10 जून को आपने ये चीज पढ़ी, ठीक है, फिर उसी का टेस्ट दे दिया, ठीक है, तो टेस्ट के बेसिस के ऊपर आपका कहीं ना कहीं आपने देखा यार मैं खुद पढ़ रहा था, फिर मैंने जब टेस्ट दिया तो उसमें ये गलतियां निकली, तो आपने उसको जो गलतियां थी उनको वहीं ठीक करने की कोशिश करी, आपको इवेल्युएशन मिल गई। जो आपको प्रहार में रीडिफाइंड 3.0 की बात कर रहा था, इनकी हार्ड कॉपीज भी आपको मिल रही हैं, प्रॉपर मेंटरशिप भी है, क्योंकि जब आप मेंटर के साथ बैठोगे तब वो बताएगा ना यार कि आप यहाँ पे लैग कर रहे हो और इस पे यहाँ पे वर्क करने की जरूरत है। तो इस तरह से डेली के बेसिस पे आप सेवन सेवन क्वेश्चंस लिखते रहोगे, एक टाइम मैनेजमेंट का भी आइडिया आएगा एंड सिलेबस भी कंप्लीट करते रहोगे। इस तरह से बहुत सारे और भी फीचर्स आपको यहाँ पे इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर देखने को मिलेंगे। तो ये बैच जो है वो 10 जून से स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो आप डेफिनेटली हमारी जो वेबसाइट है PWOnlyIAS.com, वहां पर जाके इस कोर्स को एनरोल कर सकते हो। कुछ डाउट्स हैं तो डेफिनेटली हमारी टीम से कॉन्टैक्ट भी किया जा सकता है इस नंबर पे। चलिए बढ़ते हैं आप अपने क्वेश्चंस की तरफ। ये आया 2023 में, 1 से 2 मिनट दीजिए और कोशिश करो इसको सॉल्व करने मेरे साथ ही, ठीक है, तब तक आप अटेम्प्ट कीजिए।
अगर आपको टाइम लग रहा है तो आप इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं एंड फिर कोशिश कीजिए अपने एंड पे अटेम्प्ट करने की। चलिए अब हम इसके सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर क्या पूछा है कि क्या जो P है वो Q से ग्रेटर है। ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना होता है ना, हमारे पास कुछ डेफिनेट आंसर आना चाहिए, या येस I या नो आई। ऐसा नहीं होना चाहिए कि मे बी जैसा आंसर हमारे पास आ रहा है। तो पहले हम क्या करेंगे, पहली स्टेटमेंट को उठाएंगे। पहली स्टेटमेंट क्या कह रही है, P into Q is greater than zero. अब जैसे ही आपने बोला कि P into Q is greater than zero, यानी कि किसी दो नंबर्स का जो मल्टीप्लिकेशन है ना वो जीरो से बड़ा है। अब ऐसे केस में हो पता क्या सकता है, ऐसा हो सकता है या तो दोनों दोनों पॉजिटिव हो, क्योंकि पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव क्या होगा, जीरो से बड़ा, या फिर दोनों के दोनों नेगेटिव हो तब भी हो सकता है कि उनका प्रोडक्ट पॉजिटिव आ जाए, ठीक है ना। तो यानी कहने का मतलब क्या, या दोनों पॉजिटिव हैं या दोनों नेगेटिव हैं। अब इसमें ना हम बता नहीं पाएंगे कि कौन किससे बड़ा है, क्यों। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप नोटिस करो, मान लो जैसे P और Q है, P की वैल्यू मान लो थ्री है, Q की वैल्यू फोर है, तब भी इसका प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो आएगा, पर ऐसे केस में तो Q बड़ा हो गया। ऑन द अदर हैंड अगर मैं इसका उल्टा देखूं, minus three into minus four, अब ऐसे केस में क्या हो गया, आपका P बड़ा हो गया और Q यहाँ पे छोटा हो गया। तो P into Q greater than zero से हमें नहीं पता लग रहा कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो भैया पहली स्टेटमेंट अकेली तो हमें आंसर नहीं बता रही, ठीक है। अब दूसरी स्टेटमेंट अकेली को उठाओ, अब पहली को भूल जाओ दो मिनट के लिए, सिर्फ दूसरी के ऊपर ध्यान दो। दूसरा कह रहा है P square is greater than Q square. अब यहाँ पर भी तो वही मतलब हो गया कि किसी नंबर का जो स्क्वायर है उससे बड़ा हो सकता है। तो ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई पॉजिटिव हो कोई नेगेटिव हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप नोटिस करो, फोर का स्क्वायर is greater than three का स्क्वायर, बिल्कुल ठीक बात है, पर नेगेटिव में अगर आप नोटिस करोगे तो माइनस फोर का square is greater than minus three का स्क्वायर। ऐसे केस में क्या हुआ, P is greater than Q, इस केस में क्या हुआ, P is less than Q, ठीक है ना। तो हमें स्क्वायर बड़ा है, इससे हमें ये नहीं पता लगेगा कौन किससे बड़ा है, तो ये भी बात गलत है। तो अकेले अकेले तो नहीं निकाल सकते। चलो ठीक है सर, अकेले नहीं निकाल सकते तो दोनों को कंबाइन कर लेते हैं। दोनों स्टेटमेंट को अगर हम कंबाइन कर लेते हैं, अगर आप कंबाइन भी करोगे ना तब भी डिटरमिन नहीं कर सकते। वो कैसे? क्योंकि आप नोटिस करो दोनों से एसेंशियली हमें सेम ही तो इन्फॉर्मेशन मिल रही है, हम कंबाइन करके भी नहीं बता पाएंगे कि कौन सी चीज़ किससे बड़ी है, क्योंकि तब भी डिटरमिन करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर आप नोटिस करो आपका ए भी गलत, बी भी गलत, सी भी गलत, आंसर बनेगा कि दोनों कंबाइन करने के बाद भी हम नहीं बता पाएंगे। तो इसका करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर डी। तो तरीका क्या होना चाहिए, पहले पहली स्टेटमेंट को उठाओ, फिर दूसरी को अकेले देखो, पहले अकेले अकेले देखना है, अगर नहीं होता फिर कंबाइन करोगे, राइट। एक और क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जैसे ये दूसरा क्वेश्चन देख लो। अब इसके ऊपर भी एक दो मिनट लगाओ और बताओ मुझे क्या आंसर होना चाहिए इसका, ठीक है। अब यहाँ पर देखो पांच स्टेटमेंट है, सॉरी चार स्टेटमेंट हमारे पास, और फिर पूछा है कि क्या करेक्ट है। जैसे ऑप्शन ए कह रहा है कि वन, टू और थ्री को अगर हम कंबाइन करें फिर सफिशिएंट है। तो पहले इसी को देखते हैं, यानी कि ए, ती, पहले तीनों स्टेटमेंट को एक बार उठाते हैं, फिर देखते हैं कि हमारा बी और ई के बीच में रिलेशनशिप निकलता है या नहीं निकलता। तो आप यहाँ पे नोटिस करो, पहली स्टेटमेंट कह रही है ए और बी क्या है, एक मैरिड कपल है, ठीक है। मैं इस तरह से इसको डोनेट कर लेता हूँ, मुझे नहीं पता कौन मेल है कौन फीमेल है, मुझे नहीं पता। अब क्या करूंगा, ये दिया हुआ है कि D is the father of C second statement से, तो अब मुझे नहीं पता कि डी ऊपर आएगा सी नीचे आएगा कहाँ पर आएगा। पर तीसरी स्टेटमेंट देखो, ई इज डी का सन, तो अगर मान लो डी यहाँ पर है ना तो ई उसका बेटा है, तो ई है उसका सन, ई एक मेल कैंडिडेट है, पर D is father of C, ठीक है, तो वो भी हमें पता लग गया कि सी भी यहाँ पर है। पर बाकियों का सी और बी, सॉरी ई और बी जो हमें निकालना है, इसके बीच में क्या रिलेशन है ये हमें नहीं पता लग रहा। तो पहली ऑप्शन इसको नहीं आएगा आंसर। दूसरे ऑप्शन की तरफ चलते हैं, वो कह रहा है वन थ्री और फोर को करो। अब थ्री को भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, फोर को देखो। फोर ये कह रहा है A and C are sister, ठीक है, ये वाला हम भूल जाते हैं ए और डी का। A and C are sister, तो ए और सी सिस्टर हैं, यानी कि ये फीमेल है, बी मेल होगा, ये पता लग गया। और बाकी हमें चीज़ें पता थी, A and B are married couple और D is the father of C. पर अभी भी आप मुझे बताओ, यानी कि D is the father of C, ये पता लग गया, पर क्या इससे हमें ई और बी के बीच में क्या रिलेशन है ये पता लगा? आंसर इज नो। तो ये भी बात गलत है। अब तीसरा क्या कह रहा है कि चारों की चारों कंबाइन कर दो। अब देखो, जैसे ही आपने चारों कंबाइन करी ना, आपको नोटिस क्या हुआ, आपने देखा ए और बी मैरिड कपल हैं, और हमने पिछले में देख भी लिया था ए और सी क्या है, सिस्टर्स हैं, तो ये फीमेल और ए और बी मैरिड कपल है, तो बी हो गया मेल। साथ ही साथ आप नोटिस करो ई क्या है, डी का सन है और डी फादर है सी का, तो डी हुआ इसका फादर, ठीक है ना, और जो ई है वो डी का सन है, तो ई भी यहाँ पे आ गया, तो ई क्या हुआ इसका ब्रदर हुआ, ठीक है ना। अब यहाँ से क्या मैं ई और बी का रिलेशनशिप बता पाऊंगा? आंसर इज यस। ये रहा ई, ये रहा बी। दरअसल में हुआ क्या, जो ई है ना वो बी का क्या हुआ, ब्रदर इन लॉ हुआ। गेटिंग द पॉइंट. तो सी ऑप्शन, जब जैसे आपने चारों स्टेटमेंट को कंबाइन किया फिर आपको आपका यहाँ पे आंसर मिल रहा है। तो इस तरह से ऑप्शन क्या बनेगा, option number C is the correct answer. आगे चलते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर देखो, फिर से एक से दो मिनट लो, ठीक है। अगर टाइम लग रहा है तो प्लीज वीडियो पॉज करो और कोशिश करो आंसर सॉल्व करने की। अब यहाँ पर देखते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। देखो यहाँ क्या कह रहा है, पांच चिल्ड्रन है A B C D E, हमें पांचों का ना पता है कि अच्छा ई बड़ा है, ठीक है ना, इस तरह से बी ए सबसे छोटा है। और ये कह रहा है कि any two successive ages differ by दो साल, हर किसी के बीच में गैप कितना है, दो साल का। तो कहने का मतलब अगर मान लो ए की एज है ए, तो बी की कितनी होगी ए प्लस टू, सी की कितनी हो जाएगी ए प्लस फोर, दो दो का गैप है ना, डी की हो जाएगी ए प्लस सिक्स, ई की हो जाएगी आपकी ए प्लस आठ। ये चीज़ हमें गिवन है। अब चलो वो क्या पूछ रहा है कि यंगेस्ट चाइल्ड की एज क्या होगी। यंगेस्ट चाइल्ड मतलब वो ए की हमें एज पूछ रहा है कि ए की क्या वैल्यू होगी, ठीक है। अब पहली स्टेटमेंट देखो, पहली स्टेटमेंट हमें कह रही है Age of the eldest is three times the A. Eldest कौन है? ये वाला। तो कह रहा है एज ऑफ द एल्डेस्ट यानी कि A plus eight is equal to three times the youngest, youngest है ए, तो A plus eight equal to three A, ये क्या बन गया two A is equal to eight, A is equal to four. क्या मेरे पास ए की डेफिनेट वैल्यू आ गई? आंसर इज येस। तो अकेली पहली स्टेटमेंट से मुझे आंसर मिल गया, ठीक है। अब ऐसे ही हम चलो स्टेटमेंट टू अकेली चेक करते हैं। यहाँ कह रहा है average age of children is eight year. Average age क्या होता है? पांचों का सम कर दो, A plus A plus two plus A plus four plus A plus six plus A plus eight by five. Average यही तो होता है, इसकी वैल्यू है आठ। तो करो जरा, क्या मुझे ए की वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगी? आंसर इज येस, बड़े आराम से मिल जाएगी। तो स्टेटमेंट टू भी बिल्कुल सफिशिएंट है। तो इसका आंसर क्या बनेगा? आंसर बनेगा इसका option number B, the question can be answered by using either statement alone. कहने का मतलब चाहे मैं वन स्टेटमेंट हो तब भी मेरा पास आंसर मिल जाएगा, और अकेले अगर मैं स्टेटमेंट टू भी होती है तब भी वहां पर से मुझे आंसर मिल जाएगा। तो option B will be the correct answer. चलो एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, ठीक है। ये ट्राई करो, थोड़ा सा मुश्किल था ये क्वेश्चन, बट कहीं ना कहीं आप इस पे अंदर भी सॉल्व कर सकते हो एक से दो मिनट लगा के। चलिए अब इसमें देखो वेन डायग्राम बनाने की जरूरत पड़ेगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप नोटिस करो, यहाँ पर क्या पूछा है, एक उसने बता रखा है चाय के बारे में, ठीक है ना, एक उसने बता रखा है किसके बारे में, हमसे कॉफ़ी के बारे में, और तीसरा बता रखा है उसने मिल्क के बारे में, ठीक है, यही बता रखा है। तो ये रहा चाय, ये रहा आपका मिल्क और ये रहा आपका कॉफ़ी, ठीक है सर। अब वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है सेवेंटी फाइव परसेंट ने चाय पी, यानी कि ये टी का टोटल प्रोपोर्शन, ये पूरे की बात कर रहा हूँ जितना भी सारे होते हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, सब मिला के टी कितना है सेवेंटी फाइव, ठीक है। आगे कह रहा है सिक्सटी परसेंट टुक कॉफ़ी, यानी कि टोटल कॉफ़ी का कितना है साठ, ठीक है। पंद्रह percent took both tea and coffee. अब मुझे बताओ बोथ टी एंड कॉफ़ी क्या हुआ? बोथ टी एंड कॉफ़ी आपका ये बीच वाला जहां पे टी और कॉफ़ी इंटरसेक्ट करते हैं, तो ये हो गया टी और कॉफ़ी मिला के पंद्रह, ठीक है। और एक चीज उसने और बताई है, no one taking milk takes tea. कहने का मतलब मिल्क और टी में कोई कोलैबोरेशन नहीं है, यानी कि ये वाला पूरा जो हिस्सा था ना मिल्क और टी के बीच में, ये कोई यहाँ पे कोलैबोरेशन नहीं है, ये पूरा का पूरा कितना है जीरो। तो यहाँ मैं लिख दूंगा क्या, जीरो लिख दूंगा कि मिल्क और टी में कोई भी कोलैबोरेशन नहीं देखने को मिलता, ये पूरा का जितना भी था ना। चलो ठीक है सर, इतना समझ आ गया। अब हमें निकालना क्या है, वो कह रहा है हर पर्सन कम से कम एक ड्रिंक तो पीता ही पीता है। फिर आओ क्वेश्चंस के ऊपर, वो कह रहा है टोटल कितने लोगों ने पार्टी को अटेंड किया। चलो ठीक है, अब पहली स्टेटमेंट उठाओ। पहली स्टेटमेंट क्या कह रही है कि पचास लोग अगर मिल्क पीते हैं, पचास लोग अगर मिल्क पीते हैं, अब मिल्क कौन से होंगे, देखो ये वाला तो हिस्सा जीरो हो गया, इसके अलावा जो बाकी वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये पचास है जो मैंने ब्लू में मार्क किया ना, ये पचास है। अगर मुझे इतना पता लग गया, क्या मुझे ये वाला एरिया पता है? नहीं पता। क्या मुझे ये वाला एरिया पता है? नहीं पता। तो क्या मैं यहाँ पर से आपको बता पाऊंगा टोटल कितने लोगों ने पार्टी अटेंड करी? आंसर इज नो, ठीक है। चलो ये तो फिर भी बता पाऊंगा कि ये तो साठ हो गया आपका, ये बीच में पंद्रह है तो साठ और पंद्रह तो है, पर ये वाली जो वैल्यू है ना ये मुझे नहीं पता। तो यहाँ पर से क्या हुआ, option A statement one is not enough. Sir statement two की तरफ चलते हैं। स्टेटमेंट टू देखो, वो कह रहा है number of persons who attended the party is five times the number of person who took milk only. अब मुझे बताओ मिल्क ओनली वाले कितने लोग हैं? मिल्क ओनली वो बात कर रहा है इस पर्टिकुलर एरिया की, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मिल्क है। चलो मैं मान लेता हूँ इसको कोई वैल्यू मान लेते हैं, मान लो ए मान लिया इसको, ठीक है। तो ए तो हो गया आपका हु टुक मिल्क ओनली, ठीक है। और वो कह रहे हैं number of person who attended the party. अब पार्टी कितने लोगों ने अटेंड करी मुझे ये बताओ। पार्टी अटेंड करी ये सारे लोगों ने, ये तो साठ हो गया, ये पंद्रह सेवेंटी फाइव, और उसके साथ ही साथ एक ये नंबर था, यही था, ठीक है ना। आप इसको ऐसा भी तो लिख सक-, चल सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल आपने सिक्सटी इसको लिया, आप इसको टोटल, हमारे टोटल वैल्यू पता है ना इसकी, इस पूरे जो कॉफ़ी वाले की पूरी वैल्यू पता है हमें साठ, ठीक है ना। तो पंद्रह ये है, तो इसके बीच में हम अगर इसको मान लेते हैं, अगर इसको मान लो बी मान लिया, तो ये वाली वैल्यू कितनी बनेगी, ये वैल्यू बनेगी आपकी फोर्टी फाइव माइनस बी, क्योंकि आप खुद नोटिस करो ना, पंद्रह तो ये है, फोर्टी फाइव माइनस बी ये बना, तो ओवरऑल टोटल कितना हो गया कॉफ़ी, साठ हो गया। तो अब देखो, अब हमारी क्वेश्चन क्या बनी, वो कह रहा है total number of person who attended the party. तो कितने लोगों ने अटेंड करी पार्टी, साठ तो ये है ही है, पंद्रह ये सेवेंटी फाइव प्लस फोर्टी फाइव आपका बन गया वन ट्वेंटी, प्लस आपके ये भी तो अटेंड किया, ये बी और बी तो कट गया, वन ट्वेंटी प्लस ए, इतने लोगों ने टोटल पार्टी अटेंड करी। वो कह रहा है is equal to how much, is equal to five times the number of people who took the milk. तो five times number of people who took the milk, उसकी वैल्यू है ए, तो one twenty plus A equal to five A, one twenty की वैल्यू क्या बन जाएगी आपकी फोर ए, तो ए की वैल्यू क्या बन गई आपकी थर्टी। तो क्या इससे मुझे पता लग गया कि टोटल नंबर ऑफ पर्सन कितने थे? बिल्कुल यहाँ पे पता लग गया, क्योंकि अगर ए की वैल्यू मान लो मैं थर्टी पुट कर देता हूँ, अकॉर्डिंगली मेरे पास बी की वैल्यू आ जाएगी, और जितने मेरे पास वेरिएबल्स थे वो सारे के सारे मैंने सॉल्व कर लिए, तो ऑप्शन बी से डेफिनेटली आ जाएगी स्टेटमेंट टू से। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा आपका option number A, that is the question can be answered by using one of the statement alone. सिर्फ टू यूज करके कर सकते हो, पर सिर्फ एक स्टेटमेंट वन को यूज करते हुए आप नहीं कर पाओगे। तो करेक्ट आंसर इसका होगा option number A is the correct answer. थोड़े से टफ क्वेश्चन थे, ठीक है, ये वाला थोड़ा टफ था, कई बार कंफ्यूजन हो सकती है। यहाँ पर ये वाला थोड़ा ईजी ही मैं मानूंगा, ठीक है ना। ऑन द अदर हैंड ये भी थोड़ा हम ईजी टू मॉडरेट मान सकते हैं, ठीक है। बाकी ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा अगर आपकी क्लैरिटी थोड़ी वीक है ना, तो कई बार इस क्वेश्चन में भी दिक्कत आ सकती है। तो दो हज़ार तेईस का अगर आप ओवरऑल पेपर बात करो, आई डेफिनेटली आई एग्री कि टफ साइड में डेफिनेटली था, पर अगर हमें क्या कोशिश करनी है आने वाले साल के लिए, मैक्सिमम टू मैक्सिमम हमें प्रैक्टिस करते रहना है, ताकि आने वाले साल का अगर आप प्रीलिम्स दे रहे हो तो बहुत अच्छे से क्लियर कर पाओ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आई होप आपका जो CSAT का सेशन था आज बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.